दोस्तों, पंजाब में आज भगवंत मान का मुख्यमंत्री शपथ ग्रहण समारोह चल रहा है और इसके लाइव अपडेट आपको बताते हैं। बसंती रंग की पगड़ी और दुपट्टा ओढ़कर समर्थकों की भीड़ आई, इसकी कुछ तस्वीरें भी आप देख सकते हैं। गवर्नर खटकड़ कलां पहुंचे। दरअसल भगवंत मान का शपथ ग्रहण समारोह है शहीद भगत सिंह के पैतृक गांव खटकड़ कलां में होने की एक दिलचस्प वजह है, क्योंकि साल दो हज़ार ग्यारह में यहीं से पंजाब के सफल कॉमेडियन रहे भगवंत मान ने सियासी जीवन शुरू किया था। भगवंत मान की अपील के बाद उनके समर्थक बसंती रंग की पगड़ी और दुपट्टा ओढ़कर समारोह में पहुंचे। इस समारोह में करीब दो लाख लोगों के इकट्ठा होने की उम्मीद है। भगवंत मान के शपथ ग्रहण समारोह के लिए अमेरिका से उनकी बेटी सीरत कौर मान और बेटा दिलशान मान भी खटकड़ कलां पहुंचे। आपको बता दें, मान का दो हज़ार पंद्रह में पत्नी इंद्रजीत कौर से तलाक भी हो गया था। भगवंत मान का खटकड़ कलां से क्या नाता रहा, आप देख सकते हैं। साल दो हज़ार चौदह में संगरूर से लोकसभा चुनाव जीते थे। सीट का सर्टिफिकेट लेकर गए थे खटकड़ कलां। शहीद भगत सिंह स्मारक पर भावुक हो गए थे मान। ये कुछ तस्वीरें भी आप देख सकते हैं। आपको बता दूं, अभी खटकड़ कलां में करीब तेरह एकड़ में पांडाल बनाया गया, जिसमें तीन मंच बनाए गए हैं। और आज इनके शपथ ग्रहण समारोह में मुख्यमंत्री दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल और नए मुख्यमंत्री भगवंत मान, गवर्नर बी एल पुरोहित और दिल्ली के उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया समेत कई बड़े नेता भी मौजूद रहे। भगवंत मान अपने आप में लकी मानते हैं नंबर सोलह को, सोलह को, क्योंकि सोलह मई उन्नीस सौ बानवे को उनकी पहली कैसेट रिलीज हुई थी। जानकारी के लिए बता दूं, भगवंत मान इससे पहले कॉमेडियन थे और सोलह दिसंबर उन्नीस सौ बानवे को जब उनकी दूसरी कैसेट रिलीज हुई तो उससे वे फेमस हुए थे। और उसके बाद उन्होंने जब राजनीति में कदम रखा तो सोलह मई दो हज़ार चौदह को पहली बार वो लोकसभा एमपी चुने गए, वो भी सोलहवीं लोकसभा के चुनाव में ही। और मान ने इस बार सोलहवीं विधानसभा के लिए चुनाव लड़ा और सीएम चेहरे के तौर पर बतौर चुनाव लड़ते हुए वे जीत गए। और इसीलिए भगवंत मान ने कहा कि सोलह नंबर मेरे लिए लकी है और इसीलिए आज सोलह मार्च को उन्होंने मुख्यमंत्री पद का शपथ ग्रहण समारोह रखा। जानकारी के लिए बता दूं, आम आदमी पार्टी को पंजाब में चुनाव जीत में एक सौ सत्रह सीटों में से बानवे सीटें मिली हैं, जबकि मेजोरिटी के लिए यानी कि बहुमत बनाने के लिए उनसाठ सीटों की ही जरूरत थी। तो भारी बहुमतों के साथ आम आदमी पार्टी यहां पर पंजाब में सरकार बनाने में कामयाब हो पाई है। और आखिरकार आज पंजाब को नया मुख्यमंत्री भी मिल चुका है, भगवंत मान। भगवंत मान की जिंदगी का सफर आप देख सकते हैं। साल नाइनटीन सेवेंटी थ्री में संगरूर जिले के सतोज गांव में उनका जन्म हुआ। उन्नीस सौ बानवे में बीकॉम की पढ़ाई छोड़ दी। दो हज़ार ग्यारह में राजनीतिक सफर की शुरुआत की। दो हज़ार बारह में विधानसभा चुनाव लड़े लेकिन हार गए। दो हज़ार चौदह में सांसद चुने गए। दो हज़ार पंद्रह में पत्नी अलग हो गई। दो हज़ार उन्नीस में दूसरी बार सांसद चुने गए और दो हज़ार बाईस में पंजाब के मुख्यमंत्री बने। वाकई में इनका सफर काफी संघर्षों भरा और मोटिवेशनल प्रेरणादायक रहा है। भगवंत मान ने शपथ ग्रहण समारोह में कई बड़ी घोषणाएं की। उन्होंने कहा कि मैं पंजाब का बखूबी नेतृत्व करूंगा और जो भगत सिंह के सपने थे उनको पूरा करने की पूरी कोशिश करूंगा। इसके अलावा भी आपको बता दूं, पंजाब में जो सरकार ने चुनाव से पहले घोषणाएं की थी कि तीन सौ यूनिट बिजली फ्री दी जाएगी अगर हमारी सरकार आती है तो, तो उसकी तैयारियां भी पूरी तरह से शुरू हो चुकी हैं। एक अप्रैल से ही सरकार इस योजना को पंजाब में लागू कर देगी और एक अप्रैल से ही पंजाब राज्य के लोगों को तीन सौ यूनिट तक बिजली बिल्कुल फ्री मिलेगी। और भी उनका कहना है दोस्तों कि जो भी पंजाब में वादे किए सरकार बनने से पहले, उन सभी वादों को उनकी सरकार पूरा करेगी। दोस्तों, अरविंद केजरीवाल वो नायक हैं जिनकी मेहनत की बदौलत के चलते आम आदमी पार्टी ने पंजाब में इतिहास रच डाला। उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड समेत पांच राज्यों की सभी विधानसभा सीटों पर जो परिणाम घोषित हुए, यूपी उत्तराखंड में तो आम आदमी पार्टी कुछ खास नहीं कर सकी, लेकिन पंजाब में ऐतिहासिक जीत दर्ज हुई है। एक सौ सत्रह विधानसभा सीटों वाले पंजाब में आम आदमी पार्टी ने बानवे सीटें हासिल करके इतिहास रच डाला, क्योंकि दिल्ली के सीएम जो वाकई में घोषणाएं करते हैं, जैसे कि बिजली फ्री, पानी फ्री वगैरह, दिल्ली के लोगों को हकीकत में ये योजनाएं फ्री में मिल रही है और अब पंजाब के लोगों को भी ये योजनाएं उम्मीद है कि जल्द ही फ्री देखने को मिलेगी। और इन्हीं के बदौलत शायद दिल्ली की तरह आम आदमी पार्टी भी पंजाब में सरकार बनाने में कामयाब रही है। खैर, बेस्ट ऑफ लक हम सब की तरफ से, बहुत बहुत ढेर सारी शुभकामनाएं भगवंत मान को और पंजाब के सभी करोड़ों लोगों को उज्जवल भविष्य की हम कामना करते हैं। वीडियो को लाइक और शेयर करना और हमारे चैनल DLS news को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा देना। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।